Hello students, welcome back to my channel. मैं हूं पूजा और मेरे इस चैनल पर आपको क्लास ट्वेल्थ, क्लास इलेवेंथ के Accountancy के कंप्लीट वीडियो लेक्चर मिलेंगे, जिसे मैंने ईजीएस्ट पॉसिबल वे में पढ़ाने की कोशिश की है और I hope आपको समझ में भी आएंगे। और मैं हैंड टू हैंड नोट्स भी प्रोवाइड करती हूँ और हर टॉपिक पे आपको उसी लेक्चर में न्यूमेरिकल भी हैंड टू हैंड कराती हूँ और उसके साथ ही मैं कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स भी देती हूँ जिससे आपका कॉन्सेप्ट और क्लियर हो जाएगा। आज इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाली हूँ कल जो नोटिफिकेशन आया है सात जुलाई को, सात जुलाई 2020 को जो नोटिफिकेशन आया है CBSE की तरफ से कि क्लास नाइन से लेके क्लास ट्वेल्व तक के जो सिलेबस हैं उनके सिलेबस में थर्टी परसेंट कट किया जा रहा है। ठीक है, तो इस वीडियो में मैं क्लास ट्वेल्व का जो Accountancy का जो सिलेबस है उसमें कौन-कौन से डिलीटेड पोर्शन है, कौन से टॉपिक को डिलीट कर दिया गया है, वो इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाली हूँ। तो चलिए देखते हैं क्लास ट्वेल्व के Accountancy के सिलेबस में क्या-क्या डिलीट किया गया है। सबसे पहला यूनिट कौन सा है, नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन, वो एज इट इज है, उसमें कोई चेंज नहीं आया है। उसके बाद पार्टनरशिप का फंडामेंटल था, उसमें भी कोई चेंज नहीं आया है। लेकिन जो एडमिशन ऑफ पार्टनर जो टॉपिक था यूनिट थर्ड, यूनिट थर्ड है सिलेबस में, उसमें चेंज आया है, उसमें कुछ टॉपिक डिलीट किए गए हैं। देखते हैं कौन-कौन से। पहला था adjustment of capital account and preparation of balance sheet, तो इन टॉपिक को सिलेबस से हटा दिया गया है। ठीक है, वैसे एक बात बताऊं, ये अब मैं क्या कहूं, ये अच्छी बात है कि बुरी बात है, यही वो टॉपिक है एडजस्टमेंट ऑफ कैपिटल अकाउंट जिनको मैं देखती थी कि स्टूडेंट को इन टॉपिक में बहुत प्रॉब्लम हो रही होती थी, थोड़ा सा स्टूडेंट कह लीजिए डरते ही थे इन टॉपिक से। इवन वैसे ये टॉपिक इतने डिफिकल्ट है नहीं, ठीक है, बट पता नहीं स्टूडेंट को इन्हीं टॉपिक में प्रॉब्लम होती थी और यही टॉपिक हटा दिए गए। Adjustment of capital account, reserve की एडजस्टमेंट कर लेते थे student, revaluation of asset liability कर लेते थे, गुडविल कर लेते थे बहुत आसानी से, पर जब ये टॉपिक आता था तो उन्हें थोड़ा सा डर लगता था और यही टॉपिक अब हटा दिया गया है। तो अब शायद ये आपके लिए अच्छी बात है। और प्रिपरेशन ऑफ बैलेंस शीट, अब ये भी टॉपिक नहीं है। फिर उसके बाद retirement and death of the partner जो टॉपिक है उसमें भी adjustment of capital, preparation of loan account of retiring partner, ये भी हटा दिया गया है। उसके बाद जो डेथ ऑफ द पार्टनर है टॉपिक, उसमें preparation of deceased partner capital account and its executors account, इस टॉपिक को हटा दिया गया है। तो एक बात कहूँ, डेथ ऑफ द पार्टनर जो टॉपिक है पार्टनरशिप Accounting में, उसमें यही दो तो इम्पोर्टेंट टॉपिक थे, बाकी तो death of the partner and retirement of partner दोनों टॉपिक सेम है, ऑलमोस्ट सेम है, बस यही दो टॉपिक थे जो अलग थे और इन्हीं दोनों टॉपिक को हटा दिया गया है। तो अब मैं कहूँ काफी सिलेबस कम हो गया है।
अब उसके बाद हम देखते हैं आगे जो यूनिट थर्ड है Accounting फॉर कंपनीज, इसमें शेयर के बारे में आप, आपको पूरा करना है, प्रेफरेंस शेयर के बारे में करना है, लेकिन जो डिबेंचर्स के केस में रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर, उसके जो मेथड्स हैं लमसम और ड्रॉ ऑफ लॉट्स, ये हटा दिया गया है, ठीक है, इसे डिलीट कर दिया गया है, तो अब आपको ये नहीं करना है, ठीक है। तो पार्ट ए में ये कुछ टॉपिक्स हैं जो अब डिलीट कर दिए गए हैं, जो आपको अब नहीं पढ़ना है, ठीक है। और पार्ट बी में ऐसा कोई चेंज नहीं है। पार्ट सी में चेंज है। पार्ट सी में क्या करते थे हम, प्रोजेक्ट वर्क करते थे, ठीक है। तो पार्ट सी में जो प्रोजेक्ट वर्क, अब आपको केवल एक ही प्रोजेक्ट बनाना है, only one project will be prepared, केवल एक प्रोजेक्ट बनाता है, बनाना है। पहले आप तीन प्रोजेक्ट बनाते थे, अब केवल एक प्रोजेक्ट बनाना है, जिससे क्या होगा, टेन लेक्चर्स रिड्यूस हो जाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से सिलेबस को थर्टी परसेंट रिड्यूस किया गया है। वैसे जो वेटेज है that is same, जो पहले के, पहले जो सिलेबस चल रहा था उसमें जो भी वेटेज दिया था वो एग्जैक्टली सेम है, बस कोई यूनिट नहीं डिलीट की गई है एज सच, यूनिट के कुछ टॉपिक डिलीट किए गए हैं, ठीक है। वैसे मैंने जो सिलेबस है वो ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है, उस पर मेरा एक वीडियो है, मैं डिस्क्रिप्शन में वो लिंक दे दूंगी, वहां से आप चेकआउट कर सकते हैं कि इससे पहले क्या सिलेबस था और हर यूनिट का वेटेज क्या था, हर यूनिट में हमें कौन-कौन से टॉपिक करने थे, वो हम, वो मैंने डिटेल में वहां पर डिस्कस किया था। और इस वीडियो में मैंने डिलीटेड टॉपिक बताए हैं कि कौन-कौन से टॉपिक डिलीट कर दिए गए हैं। I hope आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा। So thank you and have a good day.